भारत लाने जा रहा है तेजस और राफेल का भी बाप अब पांचवी नहीं, छठी पीढ़ी के फाइटर जेट पर काम कर रहा है। भारत, चीन, पाकिस्तान को छोड़ो, अमेरिका के भी पसीने छूट गए क्योंकि भारत आ रहा है छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमान। दोस्तों, डीआरडीओ और भारतीय वैज्ञानिकों के कारनामे से पूरी दुनिया हैरान है। भारत हर दस दिन में ऐसे ऐसे Missile का परीक्षण कर रहा है जिसे देखकर दुश्मन देश में हड़कंप मच गई है। चीन, पाकिस्तान यह सोच रहे हैं कि अगर भारत इस छठी पीढ़ी के फाइटर जेट को बना लेता है तो पूरी दुनिया में किसी भी देश के पास इस फाइटर जेट से लड़ने की ताकत नहीं बचेगी। चीन जो सोच भी नहीं सकता था, भारत ने रातों रात वह काम कर डाला है। भारत खड़ा करने वाला है छठी पीढ़ी का तूफानी लड़ाका टेम्पेस्ट फाइटर जेट। दोस्तों, आज जो खबर हम आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आप हैरान रह जाएँगे क्योंकि भारत अब हवाई ताकत का बेताज बादशाह बनने वाला है। आज की तकनीक और कूटनीति इस स्तर पर पहुँच चुकी है कि विश्व की महाशक्ति देश भी भारत को वह सुपर योद्ध ऑफर कर रहे हैं जिसे अमेरिका खुद दुनिया का सबसे डेंजरस फाइटर जेट मानता है। कमाल की बात तो यह है, इसमें ना कोई इंसान होगा और ना ही कोई फिजिकल इंस्ट्रूमेंट, बस बटन दबाओ और कई देश तबाह हो जाएँगे। आप सोचेंगे कि हम किस फाइटर जेट की बात कर रहे हैं और भारत ने इसको लेकर अब क्या किया है। दोस्तों, इस खूंखार फाइटर जेट के बारे में बताएँगे, लेकिन उससे पहले आप यह जान लीजिए कि जब भारत तेजस मार्क वन ए को ऑलरेडी उतार चुका है मैदान में, तेजस मार्क टू जैसा पांचवी पीढ़ी का विमान एम का पार्ट वन तैयार हो रहा है, तो फिर क्या जरूरत है भारत को यह विमान किसी और देश से लेने की। तो यहाँ यह समझिए कि चीन समुद्र के रास्ते तो भारत पर दबाव बना ही रहा था, अब बॉर्डर पर भी घुसपैठ और आतंक मचाने में लगा है। चीन भारत के साथ दो दो हाथ करने और नाव बढ़ाने के मूड में है। चीन चाहता है कि भारत के साथ उसका छोटा मोटा विवाद हो ताकि भारत का सारा ध्यान चीन के साथ इसको ठीक करने में लगा रहे और भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसकी ग्रोथ रेट फिलहाल विश्व में सबसे ज्यादा यानी कि नंबर वन पर बनी हुई है, वह धीमी पड़ जाए। यह सब करके चीन को यह फायदा होने वाला है कि चीन की इकॉनमी कोलप्पन या थी वह चीन से निकल रही है, जिससे चीन की इकॉनमी डाउनफॉल की तरफ बढ़ रही है और बर्बाद हो रही है। इसलिए कैसे भी करके अगर भारत की इकोनॉमी थोड़े दिनों के लिए हिल जाए तो इसमें चीन का काम बन जाएगा। इसीलिए भारत को शक है कि चीन किसी भी वक्त भारत के साथ या तो एलएसी पर या फिर हिंद महासागर में किसी विवाद को खड़ी कर सकता है, जिसके लिए उसने अंदर ही अंदर तैयारी करनी शुरू कर दी है। जैसा कि आप देख भी रहे होंगे कि मालदीव के साथ इन दिनों चीन का क्या चक्कर चल रहा है। साथ ही श्रीलंका और पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट को उसने पहले से ही कब्जा रखा है। इसलिए भारत अब टाइम पास करना नहीं चाहता है, लेकिन भारत।
यह भी चाहता है कि चीन के सामने कोई ऐसे योद्धा को खड़ा किया जाए जो अकेले ही चीनी ड्रैगन को रोक डाले, जिसकी तैनाती करने से चीन भारत की तरफ आंख उठाने की जरूरत ना कर पाए। अब भारत के पास एम का और तेजस मार्क टू विमान ऐसी हिम्मत रखते तो है, लेकिन फिलहाल यह तैयार नहीं है, है। लेकिन दोस्तों, भारत ने साइलेंट तरीके से कुछ ऐसा कर दिया है जिस पर आपको शायद ही भरोसा हो, क्योंकि भारत की जमीन पर पांचवी नहीं बल्कि छठी पीढ़ी का विमान उतरने वाला है। ऐसा विमान जो यकीनन दुनिया का सबसे खतरनाक विमान है। भारत नए साल की शुरुआत में ही कुछ बड़ा करने जा रहा है, यानी भारत छठी पीढ़ी के विमान पर बात करने के लिए ब्रिटेन के साथ बैठ रहा है। अब यह विमान कौन सा है, इसकी क्या ताकत है और दुश्मन देश पर किस तरह से भारी पड़ने वाला है, सब कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस अमोघ विमान का नाम है टेम्पेस्ट और इसे ब्रिटेन, इटली और जापान साथ मिलकर बनाने वाली है, यानी यह तीनों ही देश इस विमान को बना रहे हैं। और संयोग देखिए, इन तीनों देशों के साथ भारत के संबंध दोस्ती वाले हैं। अब यह तीनों ही देश यह कह रहे हैं कि हम जो छठी पीढ़ी का विमान यानी कि टेम्पेस्ट फाइटर जेट बना रहे हैं, उसमें भारत भी शामिल हो और बराबर का हिस्सेदार बन जाए। वास्तव में यह भारत के लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि यह विमान इतना ज्यादा एडवांस है कि इसे विश्व का नंबर वन विमान माना जा रहा है, क्योंकि यह छठी पीढ़ी का विमान है जो खुद चीन के पास भी मौजूद नहीं है, है। और तीसरी बात यह है कि यह विमान इतना ज्यादा काबिल है कि चीन की पूरी सेना को अकेला रोक सकते हैं। जब यह विमान चीन की तरफ मुंह करके तैनात भी हो जाएगा तो चीन की हिम्मत नहीं होगी कि भारत के साथ वह किसी तनाव को पैदा कर सके, क्योंकि इसकी ताकत इतनी है कि चीन तो क्या अमेरिका भी अपनी छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमान से मुकाबला नहीं कर सकता है। यानी यह विमान सब विमानों का बाप है और भारत इसको लेना चाहता है। अब इस विमान को लाने का एक यह भी कारण है कि यह विमान अगले ही साल यानी 2025 में ही बनकर रेडी हो जाने वाला है और अगले ही साल यह उड़ान भरता हुआ नजर आएगा। अब बात आती है कि यह कितना पावरफुल है, तो चलिए यह भी जान लेते हैं कितना पावरफुल है वर्ल्ड का टॉप फाइटर जेट टेम्पेस्ट। वर्तमान हवाई लड़ाकों से 10 गुना ज्यादा शक्तिशाली टेम्पेस्ट 2 दुनिया का सबसे एडवांस फाइटर जेट होने वाला है। इस सुपरसोनिक जेट का रडार इतना शक्तिशाली होगा कि इससे वर्तमान जेट्स की तुलना में 10 गुना अधिक डाटा प्राप्त किया जा सकेगा। कहने का मतलब यह कि यह फाइटर जेट दुश्मन के खेमे के ऊपर उड़ता रहेगा और दुश्मन को भनक तक नहीं लगेंगी और उसकी पूरी जानकारी यह लेता रहेगा। इतनी गहन जानकारी कि वर्तमान में जो हमारे फाइटर जेट हैं उनसे भी कम से कम 10 गुना ज्यादा। अब आप सोच सकते हैं कि किस स्तर का यह फाइटर जेट है। यह जेट इतना ज़्यादा पावरफुल है कि किसी भी जंग का माहौल बदल सकता है। इसमें सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को काफ़ी अपग्रेड किया जाएगा। पायलट इस जेट को वर्चुअल रियलिटी हेडसेट के माध्यम से ऑन परेड कर पाएँगे, जिससे यह इतिहास का सबसे हाईटेक फाइटर जेट बनेगा, यानी ऐसा फाइटर जेट जिसे पायलट रिमोट से ऑन परेड कर सकेंगे, जिसमें फ़िज़िकल इंस्ट्रूमेंट ही ना हो, इतना पावरफुल हो कि जंग जितना आसान हो जाए। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इसमें हाइपरसोनिक हथियारों के साथ लैस होने से दुश्मन को आसानी से निशाना बनाया जा सकेगा। दोस्तों, यह फाइटर वैसे भी भारत को ब्रिटेन, इटली और जापान की तरफ़ से ऑफ़र किया जा रहा है और भारत इसको खरीदने का मूड भी बना चुका है। तभी तो हाल ही में 7 जनवरी को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ब्रिटेन की दो दिनों की यात्रा पर गए और इस विमान के डील पर बात करके भी आए। पूरी संभावना है कि भारत इसको लाने को लेकर जल्द ही ऐलान करेगा। टेम्पेस्ट विमान को वास्तव में दो देशों को सबक सिखाने के लिए बनाया गया है, एक है चीन और दूसरा है नॉर्थ कोरिया। इस विमान को बनाने वाले तीनों देश इन दोनों देशों से बेहद दुखी हैं और खुद भारत भी चीन से परेशान है। यही कारण है कि भारत को यह विमान आसानी से मिल जाएगा। रूस भी ऑफर कर रहा है भारत को एयू सत्तावन लड़ाका। दोस्तों, हाल ही में ब्रिटेन के अलावा रूस ने भी भारत को अपना एयू सत्तावन चेकमेट विमान सौंपने का ऐलान किया है, जो ताकत के मामले में दुनिया के सबसे एडवांस फाइटर जेट में शुमार है। हालाँकि जब रूस ने इस विमान को पहली बार अपने एयर बेस में दिखाया था, तब इसको लेकर भारत ने रूस के सामने यह बात रखी कि इस विमान की कीमत ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद रूस और भारत इस फाइटर जेट को लेकर कभी एक टेबल पर नहीं आए। इस बीच बातचीत ज़रूर होती रही, लेकिन भारत की जो असली टेंशन थी, यानी कि इस विमान की कीमत, उसको लेकर रूस कभी भी भारत से खुलकर नहीं बोला। लेकिन अब रूस को यह लग रहा है कि होना हो भारत अब कभी भी अमेरिका, ब्रिटेन या फिर फ्रांस से पांचवी पीढ़ी के विमान पर डील कर सकता है। तो अब रूस ने भारत की जो टेंशन थी, यानी चेकमेट की कीमत, उसको लेकर यह कहा कि वह इसे भारत की तय कीमत पर बेचेगा, यानी कि जो भारत कहेगा उसके मुताबिक ही भारत को यह बेचने के लिए तैयार है। अब आप खुद सोचिए कि ऐसा विमान भारत को बेहद कम कीमत पर मिल रहा है, जिसका एक ही वार दुश्मन के लिए काफी है। दोस्तों दोस्तों भारत की प्लानिंग फ्रांस से राफेल एफ पाँच भी खरीदने की चल रही है। हालाँकि आपके मुताबिक भारत को किस देश से और कौन सा विमान खरीदना चाहिए? रूस से एयू सत्तावन, ब्रिटेन से 130 किलो न्यूटन का इंजन या फिर उसका छठी पीढ़ी का टेम्पेस्ट विमान या फिर फ्रांसिस सुपर राफेल, भारत के लिए कौन सा विमान बेहतर रहेगा? comment में लिखकर जरूर बताइएगा।